हेलो दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल Desi Profit Talk में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट के बारे में। मोहित जी ने कमेंट करके क्वेश्चन पूछा हुआ है कि उन्हें पाँच लाख रुपए का Personal Loan चाहिए पाँच सालों के लिए Axis Bank से। तो वो जानना चाहते हैं कि अभी Axis Bank में Personal Loan का क्या interest rate चल रहा है, क्या क्या उसकी Eligibility है और कैसे मैं जो है वो Personal Loan के लिए अप्लाई कर सकता हूँ Axis Bank में। और साथ ही साथ हम ये भी समझेंगे कि अगर आप पाँच लाख रुपए का Personal Loan लेते हो पाँच सालों के लिए तो आपको पाँच सालों में कितना टोटल ब्याज जो है, ब्याज व्याज का पैसा जो है वो Axis Bank में देना पड़ेगा, कितना आपका मंथली ईएमआई वगैरह जो है वो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, काफ़ी सारी डिटेल जो है वो जानेंगे। तो अगर आप भी पाँच लाख रुपए का Personal Loan के बारे में डिटेल जानना चाहते हो, ईएमआई कितना लगेगा, ब्याज कितना देना पड़ेगा, तो ये वीडियो जो है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो इस वीडियो को कृपया करके स्किप ना करें, पूरा वीडियो देखें, आपको काफ़ी सारी जो है वो नॉलेज मिलेगी। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Desi Profit Talk को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारे चैनल Desi Profit Talk को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर हम credit card, home loan, personal loan से रिलेटेड जो है वो बढ़िया बढ़िया जो भी ऑफर चल रहे होते हैं, यूजफुल इन्फॉर्मेशन चल रही होती है ना, वो सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके एक वीडियो बना करके जो है वो आप तक पहुँचाते हैं। तो चलिए समझते हैं चल कर भाई, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं ना, EMI कैलकुलेट करते हैं कि पाँच लाख रुपए के Personal Loan पर अगर हम Axis Bank से लेते हैं तो हमारा मंथली ईएमआई वगैरह जो है वो क्या बनेगा। तो उसके लिए हम चलते हैं एक बेस्ट EMI Calculator में। ये हमने एक बेस्ट EMI Calculator खोल लिया हुआ है, इसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कभी भी लोन लेने से पहले, चाहे वो Personal Loan हो, चाहे तो वो होम लोन हो, चाहे तो वो कार लोन हो, मंथली EMI कैलकुलेट कर लेना और कितना हमारा ब्याज लगेगा जाकर, ये चीज़ें जो है वो कैलकुलेट करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे आप अपनी मंथली की जो भी आपकी सैलरी आती है उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आप अपनी प्लानिंग वगैरह कर सकते हो कि भाई मेरा मंथली जो है वो इतना अर्निंग हो रहा है और मैं इतना जो है वो एटलीस्ट ईएमआई दे सकता हूँ, बैंक को मुझे कितना ब्याज वगैरह जो है वो देना पड़ेगा। तो उसके लिए हेल्पफुल रहते हैं ये ऑनलाइन जो यूटिलिटी टूल रहते हैं EMI Calculator टाइप के, इससे काफ़ी जो है हमारा काम आसान हो जाता है। तो उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैं आपको यहाँ पर लाइव जो है वो कैलकुलेट करके भी दिखाता हूँ। तो हम गए Personal Loan के, के अंदर के सेक्शन पर, ठीक है ना। यहाँ पर हमने डाल लिया फाइव लाख रुपए, अमाउंट जो है हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया फाइव लाख रुपीज़, ठीक है ना। ये हमने five lakh rupees amount, amount select कर लिया। सेकंड जो चीज़ जरूरी होती है ईएमआई कैलकुलेट करने के लिए, वो जरूरी होता है interest rate. तो अब, अब जो कमेंट करके मोहित जी ने क्वेश्चन पूछा हुआ था, पूछा हुआ था कि भाई उन्हें Axis Bank से चाहिए Personal Loan, तो Axis Bank का हमें जो है वो interest rate पता करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम चलेंगे Axis Bank के ऑफिशियल वेबसाइट में। तो हम आ चुके हैं Axis Bank के ऑफिशियल वेबसाइट में। यहाँ पर जो है interest rate एंड चार्जेस के अंदर अगर हम जाएंगे तो हमको एक मोटा-मोटा जो है वो interest rate पता चल जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो interest rate for personal loan with tenure of up to thirty six month, ठीक है ना। थर्टी सिक्स मंथ के लिए जो है यहाँ पर ये टेन्योर जो है वो लगभग चलेगा जा करके, जो कि होगा बारह परसेंट से लेकर के इक्कीस परसेंट तक जो है वो आपका रहेगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के मोटा मोटा यही चीज़ है कि भैया अगर आप Axis Bank से Personal Loan लेना चाहते हो तो आपका interest rate जो है वो बारह परसेंट से इक्कीस परसेंट लगेगा। अब बारह परसेंट किस केस में लगेगा, इक्कीस परसेंट किस केस में लगेगा, वो भी हम समझ लेते हैं। तो अगर आपका सिविल स्कोर, क्रेडिट स्कोर अगर अच्छा है तो उस केस में आपको हमारे फॉर एग्जाम्पल के लिए सिविल स्कोर कई तरीके के होते हैं, जैसे मान लीजिए सेवन फिफ्टी के ऊपर जिनका भी सिविल स्कोर होता है ना, उन्हें एक्सीलेंट की रेटिंग दी जाती है। तो अगर आप एक्सीलेंट की कैटेगरी में आ रहे हो तो आपको लोवेस्ट interest rate पर जो है वो, वो Personal Loan मिल जाएगा।
अब 750 स्कोर ऐसे मिलता है कि मान लीजिए पास्ट में कभी आपने कोई लोन वगैरह लिया है, कुछ ईएमआई में चीज़ ली है और आपने समय में उस चीज़ों को चुकता कर दिया ना, तो तो आपका क्रेडिट स्कोर जो है वो टाइम टू टाइम अच्छा होता चला जाएगा। वहीं आपने कभी पास्ट में कोई लोन लिया है, कोई ईएमआई लिया, आप उसे समय पर भर नहीं पाए हो ना, तो ये एक निगेटिव चीज़ जाती है। बैंक को ऐसा लगता है कि भाई अगर आपको लोन देंगे तो आप ऐसा ना करो कि भाई उनका लोन जो है वो समय पे नहीं चुका पाओ, डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट पे ना चला जाए लोन। वैसे भी बहुत सारा जो है बैंकों में एनपीए वगैरह चल रहा है ना, तो उस केस में वो जो है रिस्क के तौर पर क्या है, फिर आपको हाई interest rate जो है वो चार्ज करते हैं। तो अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो आपको बारह परसेंट मिल जाएगा। वहीं अगर आपका डिफरेंट डिफरेंट तरीके क्रेडिट स्कोर है, मान लीजिए सेवन फिफ्टी से थोड़ा नीचे आ रहा है तो आपका interest rate जो है वो चौदह पंद्रह परसेंट तक जा सकता है। छः सौ के आसपास अगर आपका क्रेडिट स्कोर है तो हो सकता है और ज़्यादा interest rate लग जाए जाकर। तो लगभग कुछ इस तरीके से इन्होंने जो है वो रेंज दी हुई है बारह परसेंट से लेकर के इक्कीस परसेंट तक। तो मैं एज्यूम करता हूँ कि भाई आपका क्रेडिट स्कोर जो है वो बढ़िया ही होगा, तो मैं बारह परसेंट interest rate जो है वो लेकर के चलता हूँ। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ बारह परसेंट, यहाँ पर हमने डाल दिया बारह परसेंट। और पहले जो है हम इसको कैलकुलेट करते हैं फाइव ईयर्स के लिए, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन फाइव ईयर के लिए पूछा हुआ है। फिर हम देखते हैं कि पाँच ईयर के बाद अगर उसको हम हाफ में कन्वर्ट कर देंगे ढाई साल में, तो किन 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 चीज़ों पे जो है वो फ़र्क पड़ता है चल के। तो अगर आप पाँच लाख रुपए का Personal Loan जो है वो ट्वेल्व परसेंट interest rate पर Axis Bank से जो है वो पाँच सालों के लिए ले रहे हो, तो आपका जो मंथली ईएमआई निकल करके आ रहा है वो निकल करके आ रहा है ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस रुपये, ठीक है ना। और यहाँ पर अगर हम बात करें जाकर के टोटल पाँच सालों में जो है वो आप Axis Bank को कितना पैसा जो है वो सिर्फ ब्याज ब्याज का दे दोगे, वो दे दोगे आप एक लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये के आसपास, ठीक है। ये ब्याज ब्याज का पैसा जो है वो आप Axis Bank को दे दोगे। अब टोटल मिला करके लोन लिया था आपने पाँच लाख रुपए का, ठीक है ना। पाँच सालों में आप टोटल ये ब्याज मिला लोगे और जो आपने एक्चुअल पाँच लाख का लोन लिया तो वो मिला करके टोटल जो आप Axis Bank को वापस करोगे पाँच सालों में वो करोगे छः लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये के आसपास। यहाँ पर आप पाई चार्ट में भी देख सकते हो कि यहाँ पर जो ग्रीन वाला एरिया है ना, ये सेवेंटी फोर परसेंट ये आपने प्रिंसिपल अमाउंट लिया हुआ था जो कि था पाँच लाख के आसपास, ठीक है ना। और इसमें जो आपने एक लाख सड़सठ हज़ार है ना, ये आपने जो है वो लोन का अमाउंट सिर्फ दिया जाके, मतलब लोन का मतलब कि जो आपने उस लोन पर जो आपने लिया है पाँच लाख रुपए, उसमें जो ब्याज ब्याज का पैसा लगा है ना, वो आपने जो है यहाँ पर भरा जा करके। तो इस तरीके से जो है वो आप कुछ मंथली ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक, एक चीज़ और भी देखने को मिल जाती है बेस्ट, बेस्ट EMI calculator में कि आप अपना ईएमआई का पूरा शेड्यूल भी देख सकते हो। फॉर एग्जांपल के लिए मैंने मेरा मैंने क्या था कि मार्च में लोन के लिए अप्लाई करा, मेरा अप्रैल वगैरह में लोन जो है अप्रूव हो गया। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर 2022 में अगर मैं क्लिक करूँ तो अप्रैल मंथ से जो है वो आपकी ईएमआई स्टार्ट हो जाएगी। तो प्रिंसिपल जो आपका ईएमआई बन रहा था वो बन रहा था ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस रुपये। उसको अगर हम उसका ब्रेकअप कर दे जा करके तो यहाँ पता चलता है कि उसमें से छः हज़ार एक सौ बाईस रुपये आपका प्रिंसिपल अमाउंट में से था जो आपने लोन लिया हुआ था, और पाँच हज़ार रुपये जो था वो आपका इंटरेस्ट का अमाउंट था। तो ये जो प्रिंसिपल अमाउंट है, क्योंकि ब्याज जैसे जैसे आपका जो लोन का अमाउंट है वो घटता घटता चला जाएगा तो आपका ब्याज जो है वो धीमे धीमे कम होता चला जाएगा और प्रिंसिपल अमाउंट जो है, जो आपने एक्चुअल अमाउंट लिया था वो आप ज़्यादा देते जाओगे। तो जो आपका मंथली ईएमआई बनेगा वो उतना ही बनेगा, बट आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा जो है वो पूरा एक शेड्यूल वगैरह जो आ जा रहा है कि मंथ वाइज मंथ आप किस किस तरीके से जो है ईएमआई दोगे और कैसे कैसे जो है वो लोन से आपका जो है वो माइनस होता चला जाएगा। साथ ही साथ आप पूरे पूरे ईयर्स का भी देख सकते हो, 2022 में आपने कितनी ईएमआई दे दी, टोटल आपने जो है वो एक लाख रुपए की आप ईएमआई दे दोगे, लगभग एक लाख सौ रुपये के आसपास, वो आपके एक्चुअल लोन अमाउंट से माइनस हो जाएगा। इस तरीके से जो है वो आप पूरा जो है वो आप पूरा प्लानिंग वगैरह कर सकते हो, देख सकते हो, साथ ही साथ आप इसका प्रिंट भी ले सकते हो। अब अगर हम थोड़ा सा डिटेल में समझे जाकर कि भाई Axis Bank में क्या क्या Eligibility रहती है, क्या रिक्वायरमेंट रहती है, उससे पहले हम एक चीज़ और जान लेते हैं कि अगर आप इसी लोन को जो अभी आपका पाँच साल में जो ब्याज व्याज का सिर्फ पैसा लग रहा था वो लग रहा था एक लाख सड़सठ हज़ार, अगर आप इसी लोन को प्री पेमेंट फीचर होता है एक बैंक में जिसमें आप भले ही पाँच सालों पाँच सालों के लिए लोन ले रहे हो बट आप समय से पहले लोन को चुका सकते हो। हो सकता है कि भाई अभी आपने इमरजेंसी में पाँच लाख रुपए का जो लोन है वो पाँच सालों के लिए ले लिया, बाद में मान लीजिए दो साल बाद ढाई साल बाद आपके पैसे की व्यवस्था बन गई, ठीक है ना, तो आप अगर एकदम से पूरा पेमेंट अगर वापस कर देते हो तो आपको काफ़ी सारा जो यहाँ पे आपको बचत देखने को मिलेगी, जो कि मान लीजिए मैं पाँच साल का लोन को सीधे यहाँ पे ढाई साल के लिए कर देता हूँ, ठीक है ना, तो आप देखोगे वो जो अमाउंट था हमारा वो जस्ट हाफ हो जा रहा है, लगभग इक्यासी हज़ार रुपये सिर्फ हमारा इंटरेस्ट लग रहा है। मतलब कि अगर हम पाँच साल के लोन को, Personal Loan को ढाई साल में चुका देंगे तो हमारा अस्सी हज़ार का जो है बेनिफिट लग जाएगा। बट कई सारे बैंकों में प्री पेमेंट के जो है वो चार्जेस वगैरह भी होते हैं, वो चार्जेस हम देख लेते हैं। एडिशनली हमको कितना चार्ज देना पड़ेगा अगर हम पाँच साल के लोन को ढाई साल में चुका दें, क्योंकि भाई बैंक का तो नुकसान हो रहा है, बैंक तो चाहती है ना कि भाई आप लंबे समय तक के लिए लोन लो ताकि आप लंबे समय तक जो है बैंक को इंटरेस्ट वगैरह पे कर सको। तो बैंक नहीं चाहती है कि आप प्री पेमेंट करो, तो इसलिए कुछ चार्जेस वगैरह भी इस पर उसने उन्होंने लगा दिए हुए हैं, ठीक है ना। तो अगर हम Axis Bank की बात करें जाकर, तो अगर हम नीचे जाएँ जाकर तो यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, यह है फॉर क्लोजर चार्जेस, इसी को हम बोलते हैं प्री पेमेंट एक तरीके से। तो इसमें आप देख सकते हो कि जो भी आपने मान लीजिए पाँच साल का, का लोन लिया, उसको आप जो है वो चुका दे रहे हो जीरो से ट्वेल्व मंथ में, ठीक है, तो आपको पाँच परसेंट जितना भी बकाया अमाउंट होगा उसमें पाँच परसेंट जो है वो आपको फॉर एक तरीके से कह सकते हो पेनाल्टी टाइप की जो है वो इंटरेस्ट टाइप का उस पर देना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप लोन को तेरह से चौदह चौबीस मंथ के बीच में चुका देते हो, ठीक है ना, तो चार परसेंट देना पड़ेगा। फिर ऐसे ही पच्चीस से छत्तीस मंथ में तीन परसेंट, ऐसे जितना मैक्सिमम होता चला जाएगा उतना जो है ये फॉर क्लोजर चार्जेस जो है वो कम होते चले जाएंगे। अब आप जब लोन लेते हो Axis Bank से तो आप देख सकते हो यहाँ पे कई तरीके के एडिशनल चार्जेस भी लगते हैं जो एक तरीके से बैकग्राउंड में हिडन रहते हैं, बट वो भी चार्जेस आपको प-, को जानने चाहिए, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो रीपेमेंट इंस्ट्रक्शन में अगर देखें rupees three three nine per instance of dishonour of cheque, ठीक है ना, स्वैप चार्जेस वगैरह भी लग रहे हैं, पैनल इंटरेस्ट लग रहा है। अगर आप लोन जो है वो जो भी इंस्टॉलमेंट है उसको अगर देने में लेट हो जा रही है तो लगभग दो परसेंट के आसपास वो भी लगता है। तो वैसे तो Personal Loan लेने से बचना ही चाहिए, बट कई बार इमरजेंसी में Personal Loan की जरूरत पड़ जाती है, क्योंकि Personal Loan में काफ़ी ज़्यादा हैवी इंटरेस्ट भी हमें देना पड़ता है, साथ में कई सारे पेनल्टी वगैरह के भी जो है चार्जेस रहते हैं, जो कि नॉर्मली अगर हम देखा जाए कि वो होम लोन में नहीं होते हैं, Personal Loan में जो है इस तरीके के जो चार्जेस है वो काफ़ी सारे जो है हमारे एडिशनल लग जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो है वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। ये कई तरीके के चार्जेस जो हैं वो लगते हैं कभी स्टैम्प के हो गए, कभी किसी चीज़ के हो गए जाकर के। वो भी देखिए ये जो चार्जेस हैं ज़्यादातर चार्जेस जब आप बहुत बड़ा अमाउंट लेते हो तो ज़्यादा चार्जेस लगते हैं, बट छोटा मोटा पचास हज़ार एक लाख का अमाउंट ले रहे हो ना तो ये चार्जेस हैं वो वो ऑटोमेटिकली काफ़ी कम भी हो जाते हैं। तो आपको इन इन डेप्थ डिटेल के लिए कि भाई कितना डिटेल में क्या क्या चार्जेस लगते हैं वो इनकी ऑफिशियल साइट साइट में आप यहाँ पे देख सकते हो। संग के संग अगर आपके नियरेस्ट में कहीं पे Axis Bank की ब्रांच चल रही हो ना तो उसके लोन डिपार्टमेंट का वाला जो बंदा होता है ना उससे आप पूछोगे तो वो आपको और डेप्थ इन डेप्थ डिटेल जो है वो बता देगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर no due certificate generation charges भी लगेंगे आपके, जो कि फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ रखा है, प्लस जीएसटी आपकी अलग लगेगी जाकर के ना। वहीं पर अगर हम थोड़ा सा बात करें जाकर के डॉक्यूमेंट वगैरह क्या चाहिए होंगे Personal Loan लेने के लिए Axis Bank से, तो आप देख सकते हो यहाँ पर अगर आप एक सैलरीड पर्सन हो, ठीक है ना, सैलरीड, अब सैलरीड में भी अगर हम यहाँ पे बात करें जाके एम्प्लॉय फॉर पब्लिक, किन किन लोग एक तरीके से लोन ले सकते हैं, एक सैलरीड Personal Loan ले सकता है, ठीक है ना, डॉक्टर्स वगैरह हो गए, अगर आप पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट कंपनी में जॉब कर रहे हो तो भी आप लोन ले सकते हो। मिनिमम अगर हम एज की रिक्वायरमेंट की बात करें तो इक्कीस साल एज चाहिए होती है, मैक्सिमम अगर हम एज की बात करें तो साठ साल के आसपास चाहिए होती है। अब इस केस अब अगर आप जॉब वगैरह कर रहे हो तो मिनिमम जो है वो आपका मंथली सैलरी रुपीज़ पंद्रह हज़ार तो होना ही होना चाहिए अगर आप Axis Bank se loan लेना चाहते हो। और ऐसा नहीं कि पंद्रह हज़ार की सैलरी पर आपको जो है वो पंद्रह या बीस लाख रुपए का लोन मिल जाएगा। आपकी आपकी सैलरी के अकॉर्डिंग वो ईएमआई देखेंगे। अब मान लीजिए आपकी, मान लीजिए जैसे यहाँ पे हम पाँच लाख रुपए का लोन ले रहे हैं, अब वो ईएमआई ही बन रही है यहाँ पर मंथली के उन्नीस हज़ार रुपये के आसपास ना, अगर ढाई साल के लिए ले रहे हैं और आपकी मंथली सैलरी पंद्रह हज़ार है तो थोड़ी ना आपको दस लाख रुपए का लोन मिल जाएगा ना। तो जितना आपका मंथली सैलरी होगा उस हिसाब से जो है वो EMI कैलकुलेट करके देख करके कि हाँ भाई पंद्रह हज़ार मंथली सैलरी बंदे का है तो वो इतना जो है वो ईएमआई अफोर्ड कर सकता है, तो उस हिसाब से जो है वो आपका लोन का अमाउंट डिसाइड होता है जाकर के। अब अगर हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की बात करें जाकर के, तो डॉक्यूमेंट्स में ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स तो ऐसे नहीं चाहिए होते हैं, सिर्फ आपको नॉर्मली केवाईसी वाले डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं। और अगर आपका Axis Bank में पहले से ही अकाउंट वगैरह भी होगा तो वो भी जो है इन वो भी ज़्यादा आपको डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए होते। आपके पास अगर नेट बैंकिंग होगी तो वहाँ पे Personal Loan के कई सारे ऑफर वगैरह आते रहते हैं, ठीक है ना। तो उससे भी जो है वो आपको चीज़ें जो है वो मिल जाती है। तो इस तरीके का कुछ चलता है। अब यहाँ पर एक चीज़ हमें और भी देखने को मिल रही है ना, देखिए अगर लोन ज़्यादा समय के लिए लेते हैं तो कई बार क्या है interest rate यहाँ पर जो है वो कम भी ऑफर हो जाता है। अब लोन जितना कम समय के लिए लेते हैं उतना ये जो है ज़्यादा interest rate भी चार्ज करते हैं, ये भी चीज़ जो है वो देखने को मिलती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम फाइव ईयर के लिए लेते हैं तो अगर आप यहाँ पर जो है वो कई बार interest rate जो है वो टेन पॉइंट फाइव जीरो के आसपास भी हो जाता है, ठीक है। क्योंकि भाई लंबे समय में क्या है आप ज़्यादा EMI पे करोगे तो ज़्यादा बैंक को इंटरेस्ट चुकाओगे, कम समय के लिए लोन ले रहे हो तो बैंक को आप बैंक जो क्या करेगा आपसे ज़्यादा इंटरेस्ट में चार्ज करेगा जा करके ना, क्योंकि भाई बैंक का ज़्यादा फ़ायदा तो हो नहीं रहा होता है, क्योंकि अगर हम इसी लोन को मान लीजिए करते जाकर सिर्फ एक साल के लिए, तो आप देख सकते हो कि जो आपका लगभग यहाँ पर हम जो लोन ले रहे थे पाँच सालों के लिए ten point five percent interest rate पे, तो वो एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये आप बैंक को की कमाई हो रही थी आपसे ना। वही अगर हम यहाँ पर एक साल कर दे जा करके ना, तो आप बैंक की कमाई सिर्फ आपसे अट्ठाईस हज़ार रुपये हो रही है जाकर ना। तो ये जो चीज़ है ना, ये आप जो है वो थोड़ा सा आप ध्यान दे सकते हो, ठीक है, इन सब चीज़ों को ना। और इस EMI Calculator से जो अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट को भी समझ सकते हो कि भाई ज़्यादा समय के लिए लोन ले, कम से कम कम समय के लिए लोन ले, और कैसे प्री पेमेंट करके हम काफ़ी सारा अमाउंट जो है वो लोन पे सेव भी कर सकते हैं। इसीलिए जब मान लीजिए पाँच साल का लोन मान लीजिए यहाँ पर जब हम एक साल के लिए लेते हैं तो बैंक जो है उसको तेरह तेरह परसेंट पे भी जो है चौदह चौदह परसेंट पे जो है बैंक interest rate पे ऑफर करते हैं, क्योंकि भाई बैंक की ज़्यादा कमाई नहीं हो रही होती है। अब यहाँ पर आपको कम समय में ज़्यादा interest rate लगा देंगे तो यहाँ पर बैंक की थोड़ी एडिशनल कमाई हो जाएगी। तो इस तरीके से जो है कुछ कॉन्सेप्ट चलता है। अगर आप पाँच लाख का लोन जो है पाँच सालों के लिए लेना चाहते हो खासकर Axis Bank से, तो उसके बारे में हमने कुछ कॉन्सेप्ट समझे जा करके और ये भी समझा कि किस तरीके से जो है वो आप जो आप बैंक को ब्याज व्याज का पैसा भरने वाले हो वो आप प्री पेमेंट कर करके जो है उसमें अपनी जो है वो कुछ बचत वगैरह भी जो है वो कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और इस EMI Calculator का लिंक जो है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ज़रूर जाकर के EMI कैलकुलेट करके देखें और देखें कि भाई आपका कितना interest rate बन रहा है। ऐसी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के लिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।